Taxonomy and ecology of lacewings. Lacewings भी प्रीडेटरी इंसेक्ट्स हैं और ये भी जो फार्मर्स हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, क्योंकि ये ऐसे इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं जो कि हमारी फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। अगर हम लेस विंग की क्लासिफिकेशन की बात करें तो they belong to phylum Arthropoda, इनकी क्लास इंसेक्टा है। उसके अलावा इनकी अगर हम फैमिली की बात करें तो क्राइसोपीडी इनकी फैमिली है। इनकी जीनस की बात करें तो क्राइसोपरला और इनकी जो स्पीशीज है वो क्राइसोपरला कॉर्निया है। लेसविंग आर अंडर अप्रिशिएटेड, यानी ये वो ग्रुप है जिसको अंडर अप्रिशिएट किया गया, हालांकि ये एक इंपॉर्टेंट बायो कंट्रोल एजेंट्स का ग्रुप है, क्योंकि आमतौर पर लेडी बीटल्स का जिक्र किया जाता है क्योंकि वो काफ़ी वाज़े तौर पर फील्ड के अंदर दिखाई देती हैं, लेकिन जो लेस विंग है इनका जो रोल है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये डिफरेंट किस्म के जो सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स हैं और जो इंसेक्ट्स के एग्स हैं उनके ऊपर फीड करते हैं। उसके अलावा अगर हम एक अडल्ट लेस विंग की बात करें तो adult lacewing is three by four inch long. इसका कलर अगर हम देखें तो ये लाइट ग्रीन है और ये काफी डेलिकेट होते हैं। इनकी जो अपीयरेंस है they have delicate appearance with lacy wings. अगर इस तस्वीर के अंदर हम देखें तो ये एक लेस विंग है, इसके जो विंग्स हैं काफी ट्रांसपेरेंट नजर आते हैं और ये ग्रीनिश कलर के हैं। आमतौर पर they have two golden hemispheres और जो लेस विंग्स होते हैं ये वीक फ्लायर हैं, ये बहुत ज़्यादा दूर तक उड़कर नहीं जा सकते और आमतौर पर ये ऐसी जगहों पे पाए जाते हैं जहां पे एफिड्स की कॉलोनीज मौजूद हों। अब इसके अगर हम अडल्ट्स की बात करें तो लेस विंग के जो अडल्ट्स हैं they mostly feed on nectars, pollens and honey dew. लेकिन बहुत सारे जो लेस विंग की स्पीशीज हैं वो इंसेक्ट्स के ऊपर भी फीड करते हैं। उसके अलावा the eggs are either laid singly या फिर ये ग्रुप्स के अंदर, यानी ये जो एग्स हैं जो फीमेल इनकी होती है वो अकेले अकेले भी एग ले कर सकती है या फिर वो ग्रुप की फॉर्म के अंदर भी एग ले कर सकती है। लेकिन each is always found perched on a tip of the hair like stalk. अगर इस तस्वीर के अंदर देखें तो ये फीमेल के एग्स हैं और ये एक स्टॉक के जरिए लीफ के साथ अटैच हैं।
ये वो तरीका है जिसकी मदद से ये क्या करते हैं, they help to reduce the cannibalism of eggs by sibling larvae. यानी आमतौर पर इनके जो लार्वी हैं वो इनके अपने एग्स को ही, यानी उनके अपनी फीमेल के एग्स को ही खा जाते हैं। तो ये जो एग लेइंग का तरीका है जिसके अंदर एग्स को एक स्टॉक के जरिए ऊपर रखा जाता है, इससे काफ़ी हद तक जो कैनिबलिज्म है उससे बचा जा सकता है। उसके अलावा जो फीमेल्स हैं, females usually deposit eggs close to the source of larvae. जहां पे लार्वी होते हैं जिनके ऊपर इन्होंने फीड करना होता है वहीं पे ये एग ले करते हैं। उसके अलावा अगर इनके हम लार्वी की बात करें, जैसा कि इस तस्वीर के अंदर दिखाया गया है, ये ब्राउन और वाइट कलरेशन के अंदर होते हैं और इनका जो साइज है ये तकरीबन हाफ इंच तक हो सकता है अगर हम इसकी लेंथ की बात करें। उसके अलावा ये दूसरे जो सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स हैं उनके ऊपर भी फीड कर सकते हैं और उसके अलावा एफिड्स के ऊपर भी फीड कर सकते हैं। ये वोरेशियस फीडर्स हैं, they are voracious feeders attacking with large curved hollow mandibles. अगर आप इस तस्वीर के अंदर देखें तो यहाँ पे इसके मैंडिबल्स हैं, इन मैंडिबल्स की मदद से ये जो सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स हैं उनके ऊपर फीड करते हैं। उसके अलावा जो लेस विंग्स हैं ये ह्यूमंस को बाइट कर सकते हैं, लेकिन ऐसा रेयर केसेस के अंदर रिपोर्ट किया गया है। लेकिन अगर ये बाइट कर भी लें तो this is usually nothing more than a small skin irritation, यानी ये ह्यूमंस को बाइट कर सकते हैं। एक तो बाइट करने के केसेस बहुत रेयर हैं, दूसरा अगर बाइट कर भी लें तो उससे कोई बहुत ज़्यादा सवियर किस्म के सिम्टम्स अपीयर नहीं होते, माइनर किस्म की एलर्जिक रिएक्शन या फिर इरिटेशंस हो सकती हैं। उसके अलावा despite these rare encounters they remain important natural control agents. अब जो लेस विंग्स हैं, लेस विंग्स ये कमर्शियली अवेलेबल हैं और इनको as a bio control agent इस्तेमाल करने का फ़ायदा ये है कि क्योंकि बीटल्स जो होते हैं ये विंग्ड होते हैं, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव कर जाते हैं, लेकिन लेस विंग्स के जो अडल्ट्स हैं इनके विंग्स नहीं होते। खासतौर पर जब ये इमर्ज होते हैं तो इनके विंग्स नहीं होते, इस वजह से आमतौर पर ये उस जगह पे ही कंसंट्रेट करते हैं जहां पे एफिड्स मौजूद हैं या जहां पे सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स मौजूद हैं। इस वजह से ये इंपॉर्टेंट बायो कंट्रोल एजेंट है। उसके अलावा ये पेस्टिसाइड्स के लिए हाईली ससेप्टेबल है, इस वजह से ऐसे पेस्टिसाइड्स की सिलेक्शन करनी चाहिए जो कि लेस विंग के लिए बहुत ज़्यादा खतरे का बायस ना बने।